पुणे में रोडरेज के एक मामले में एक व्यक्ति ने एक सत्ताईस साल की महिला को मुक्का जड़ दिया। महिला ने बताया कि वह अपने बच्चों के साथ स्कूटी पर जा रही थी, तभी पीछे से एक तेज रफ्तार गाड़ी बार बार मुझे ओवरटेक करने की कोशिश करने लगी। मैं भी अपनी स्पीड में थी तो ओवरटेक करने की जगह नहीं दी, अपनी गति से जाने लगी। इसके बाद उसने एकदम से तेजी के साथ गाड़ी मेरे आगे लगा दी और उतरकर मुझे मुक्का मार दिया और मेरे बाल खींचने लगे। महिला की निशानदेही के आधार पर पुणे पुलिस ने आरोपी व्यक्ति और उसकी पत्नी को गिरफ्तार कर लिया है। घटना के समय पति और पत्नी दोनों साथ पर ही थे। वहीं इंस्टाग्राम पर शेयर किए गए वीडियो में जर्नी डी सिल्वा नाम की एक महिला ने बताया कि यह घटना तब हुई जब वह अपने बच्चों को लेकर बनेर पासन लिंक रोड पर जा रही थी। वह आदमी अपनी कार से बाहर निकला और मेरे बाल खींचते हुए मेरे मुंह पर मुक्का मार दिया। यह सब इतना अचानक से हुआ कि मुझे कुछ समझ नहीं आया। मुक्का इतनी तेज था कि मेरे मुंह से खून निकलने लगा। वीडियो में जर्नल के मुंह से खून निकलता हुआ दिख रहा है। जर्नल ने बताया है कि उसने हमारा पीछा करीब दो किलोमीटर तक किया। उसके बाद उसने एक खतरनाक मोड़ लेकर गाड़ी मेरे सामने खड़ी कर दी और आकर इस घटना को अंजाम दिया। उसने मुझे दो मुक्के मारे और मेरे बालों को झटके से खींचा। उसने ना तो मेरी परवाह की और ना ही मेरे बच्चों की। मैं सरकार से पूछना चाहती हूँ कि आखिर क्या यह शहर अब सुरक्षित रह गया है? लोग इतना पागलों की तरह व्यवहार क्यों कर रहे हैं? मेरे साथ मेरे दो बच्चे मौजूद थे, उनके साथ कुछ भी हो सकता था। फिलहाल आपको बता दें, स्कूटी सवार महिला के साथ हुई मारपीट मामले में पुलिस ने आरोपी कार चालक के खिलाफ एफ I R दर्ज कर उसे गिरफ्तार कर लिया है। इस मामले में आरोपी की पत्नी को भी गिरफ्तार किया गया है। पीड़ित महिला के अनुसार कार चालक ने उसके चेहरे पर घूंसा मारा और अभद्र भाषा का प्रयोग किया था। khabrichaukhat की रिपोर्ट।